दोस्तों, जब से भारत ने पाकिस्तान में एयर स्ट्राइक करके पाकिस्तान के जिहादियों को ठोका है, जभी से ही दुनिया भर के देश इस बात को समझ चुके हैं कि अगर भारत के खिलाफ किसी भी देश ने कुछ भी करने की कोशिश की तो भारत की तरफ से 100 परसेंट जवाब दिया जाएगा। लेकिन अब इसी तरीके की पॉलिसी को तुर्की ने भी अपना लिया है। दरअसल कल ही तुर्की की राजधानी यानी कि अंकारा में एक बड़ा बम ब्लास्ट हुआ है और इस बम ब्लास्ट को करने दो आतंकी तुर्की की राजधानी अंकारा में आए हुए थे। इनमें से एक आतंकी ने तो बम से भरे सूट को पहन रखा था, जिसके बाद इस जिहादी ने अपने आप को उड़ा लिया और एक आतंकी को तुर्की की सेना ने बीच रास्ते में ही भून डाला है। और जैसे ही तुर्की के अंदर यह घटना हुई, उसके कुछ ही घंटों बाद इस हमले की ज़िम्मेदारी इराक के कुर्दिश आतंकियों ने ली थी और बाद में इस हमले को लेकर तुर्की और अमेरिका ने इस हमले की आलोचना भी की थी। और इस हमले के होने के बाद तुर्की की तरफ़ से भी एक जोरदार कार्रवाई की गई है, जिसमें तुर्की ने अपने फाइटर जेट की मदद से इन जिहादियों के ऊपर जोरदार हमला किया है और तुर्की ने अपने हमले को अंजाम उत्तरी इराक में दिया है। और इस हमले के दौरान तुर्की ने इन जिहादियों के 20 ठिकानों को तबाह कर दिया है। और इस बात की कंफर्मेशन तुर्की के राष्ट्रपति यानी कि रेचेप तैयब एर्दोगान की तरफ़ से दी गई है और एर्दोगान की तरफ़ से बताया गया है कि हमने ही उत्तरी इराक के अंदर कुर्दिश लड़ाकों के ऊपर बॉम्बिंग कराई है। साथ में एर्दोगान की तरफ़ से इन आतंकियों को धमकी देते हुए ये भी बोला गया है कि जो ये आतंकी तुर्की के अंदर करना चाहते हैं, वो कभी भी पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तुर्की ने जिन आतंकियों पर हमला किया है, ये वही आतंकी है जो चार दशक से भी ज़्यादा से तुर्की के साथ युद्ध लड़ रहे हैं। साथ में आपको यह भी बता दें कि ये वही तुर्की है जब भारत पाकिस्तान के ऊपर एयर स्ट्राइक करता है तो उस समय इसी तुर्की की तरफ़ से पाकिस्तान का खुलकर समर्थन किया जाता है। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि तुर्की की इन हरकतों को देखते हुए क्या हमको भी इराक को समर्थन करना चाहिए, हाँ या फिर ना? इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video. Have a good day.